पोठी अथाना छेत्र में दबंगों ने जबरन विवादत जमीन पर किया कबजा फर्याद लगा रहे हैं पुलिस अधिक शक से खटियार के पोठी अथाना छेत्र की कुशियारी गाउं में दो पक्षों के बीच जमीनी विवाद चल रहा है जिसमें दोनों पक्ष दावा कर रहे हैं कि उक जमीन उनका है जिस पर पहला पक्ष के द्वारा उक जमीन पर धारा 144 लगाया गया है ताकि मामला जब तक कोर्ट में लंबित है और मामले की सुनवाई दोनों पक्षों में से किसी एक पक्ष को नहीं मिलती है तब तक कोई भी कबजा ना करे इसी को लेकर पहले पक्ष के लोग ने दूसरे पक्ष पर आरोप लगाते हुए कहा कि दूसरे पक्ष के लोग उस जमीन पर कबजा करने के लिए पहुँचे तो पहले पक्ष के द्वारा विरोध किया गया लेकिन विरोध के बाब दूत उन्होंने जबरदस् से में चुटाया जाला कि दोनों पक्ष के द्वारा दावा किया जा रहा है और विवाह कि यंगा STAR भी द्वाधे साथ जमीनर पर 141 में द्विश्यान और दोनों पक्ष़ों को नियाययययय पर बडूसा अब देखने वाली बात यह है कि विन्यायले किसके पक्ष में फैसला सुनाती है। खेसरा 1213 और रखवा सारे 23 डिसमिल पे जमेला है। मुहम्मद गालीब है और जमसेद है और अबु साले है। मुर्गी फारम बनाया। पुलीस परसासन के यहां दोर दोर के 144 होने के बाद गए। कभी कहते हैं कि बढ़ावू से बेंट किजिए कभी कहते हैं बढ़ावू से बेंट करते हैं तो छोटा वावू का नाम कहता है। मारपी हर हत्यार के साथ आ जाता है। करवाई के बाद उस जमीन पर 144 लगाया गया से एक सो चावालीस का नोटिस मुझे तईस एं उन्तीस दस को मिल चुका है से अभी तक थाना के तरफ से कोई सुनवाई नहीं हुए। चाहते हैं कि मुर्गी फॉर्म को जब तक 144 है फिलाल बंद किया जाए। कानूनी लड़ाई हुए। अभी कहा रही हुए। अभी सर एस पी साब के पास आये हुए। मेरे पापा गए थे और हम भी गए तो पापा के उपर वो लोग हत्यार लेकर के मार करने के लिए तयार हो गए। मुहमद इंतिसार आलम।